नमस्कार, स्वागत है आपका अजीत अंजुम जी के यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं अशोक वानखड़े। आम आदमी पार्टी के नेता Sanjay Singh, सांसद राज्यसभा, जो शराब घोटाले में पिछले छह महीने से तिहाड़ जेल में थे, उनकी आज रिहाई हुई, उन्हें जमानत मिल गई। सर्वोच्च न्यायालय ने उन्हें जमानत दी। एक उनके नेता जो उप मुख्यमंत्री थे मनीष सिसोदिया, बाद में इस्तीफा दिया उन्होंने, वो पिछले तेरह महीने से जेल में है। पिछली बार सर्वोच्च न्यायालय में जब उनकी बेल एप्लीकेशन के लिए सुनवाई हुई, तब न्यायपालिका ने उनको ईडी को फटकारते हुए कहा कि अगली बार आपके ये बहाने नहीं चलेंगे, आप किसी को भी इतने देर तक जेल में नहीं रख सकते। लेकिन आज सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग जो मामला था वो दिल्ली हाईकोर्ट में था। दिल्ली हाईकोर्ट स्वर्णलता, जस्टिस स्वर्णलता शर्मा जी के कोर्ट में ईडी और आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो arvindkejriwal जी के वकीलों के बीच में तीखी बहस हुई। मामला हाईकोर्ट में बेल एप्लीकेशन पे था। मनु संघवी बार-बार ये कह रहे थे, जो वकील थे आम आदमी पार्टी के, उनका ये कहना था कि चुनाव का टाइमिंग देखिए और इस टाइमिंग में आम आदमी पार्टी के मुखिया को गिरफ्तार करना ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। प्रजातंत्र में, लोकतंत्र में चुनाव अहम होते हैं, वही संविधान का ढांचा वहीं से शुरू होता है। और यदि चुनाव के दौरान इन्हें अरेस्ट किया जाए तो लेवल फील्ड नहीं होगा और इसलिए इनको जमानत दी जाए। ईडी के तरफ से जो वकील थे वो एएसजी एसवी राजू, उन्होंने कहा कि ये बहुत ही बेतुकी बात है। यदि चुनाव के दो दिन पूर्व कोई उम्मीदवार मर्डर करता है या कोई आतंकवादी कार्यवाही करता है और कहता है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड के चक्कर में मुझे अरेस्ट नहीं किया जाए, ये तो नामुमकिन है, क्योंकि कानून के ऊपर कोई नहीं। उसके बाद जो लगातार ये बात हुई, जब मर्डर की बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये बहुत हास्यास्पद है कि आप इस केस को मर्डर और आतंकी केस से जोड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम अंधेरे में तीर नहीं मार रहे हैं, ईडी के वकील राजू साहब कह रहे थे, हमारे पास व्हाट्सएप चैट है, हमारे पास हवाला ऑपरेटर्स के बयान हैं, हमारे पास इनकम टैक्स का डाटा है, और ये बार-बार इस तरह से इंगित करता है कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ और इस भ्रष्टाचार का पैसा गोवा के चुनाव में उपयोग में लाया गया।
आगे ईडी के वकील ने यह भी कहा कि ये चुनाव का पैसा कैश में खर्चा हुआ, वेंडर्स को कैश दिया गया और इस कैश का कोई लेखा जोखा नहीं होता। लेकिन हम जानते हैं कि इस घोटाले का पैसा उपयोग में लाया है। हमारे पास कुछ आम आदमी पार्टी उम्मीदवार की बयान भी है। आगे राजू ने कहा कि यदि कोई कंपनी अपराध करती है तो उस कंपनी का मुखिया उस कंपनी के अपराध के लिए जिम्मेदार माना जाएगा। आम आदमी पार्टी को यदि हम कंपनी माने तो उसके मुखिया arvindkejriwal हैं, उन्हें हम दोषी मानते हैं। इस पर सिंघवी ने कहा कि आपने जो धारा 70 लगाई पीएमएलए की, वही गलत है, वो धारा कंपनियों के लिए है, जबकि Aam Aadmi Party people's representative act के तहत एक राजनीतिक दल है और राजनीतिक दल कंपनी नहीं होता। आगे उन्होंने कहा कि ईडी के पास सिवाय बयानों के कुछ नहीं है। यदि इनको लगता है कि arvindkejriwal को बेल देने के बाद ये गवाहों को प्रभावित करेंगे तो एफआईआर दर्ज होकर इस मामले में सवा साल गुजरा है। पहला समन जो मिला था वो छह महीने पहले मिला था। यदि किसी को गवाहों को प्रभावित करना होता तो तभी कर लेता, जबकि इस केस में कोई दम ही नहीं है। इसलिए ना कोई प्रभावित करने का सवाल उठता है, ना गिरफ्तार होने का। आगे उन्होंने कहा कि मैंने कई बातें, स्टेटमेंट्स, जो वक्तव्य है, जो रिकॉर्ड किए स्टेटमेंट, वो देखे। सी अरविंद जी ने कहा, सी अरविंद का जो स्टेटमेंट है वो कहता है कि मैंने फाइल सिसोदिया को दी और उस कमरे में केजरीवाल मौजूद थे। उस कमरे में जब फाइल दी तो केजरीवाल मौजूद है, तो केजरीवाल उसके लिए गुनहगार है। उन्होंने कहा कि रेड्डी ने 13 बयान दिए, 13 बयानों में से 11 में केजरीवाल के बारे में एक शब्द भी नहीं कहा। मुंगटा ने 4 बयान दिए, वो 4 बयानों के बाद 3 बयानों में उसने कुछ नहीं कहा। केजरीवाल के खिलाफ जैसा ही मुंगटा ने बयान दिया अपने चौथे बयान में, 10 दिन के बाद उनको जमानत मिलती है। क्या ये मजाक नहीं है? तब राजू ने कहा कि हम गिरफ्तार करते हैं, एक बयान लेते हैं और बयानों के बाद हम लगातार उस अपराधी को, आरोपी को हम अलग-अलग प्रूफ दिखाते हैं और फिर उसके हिसाब से वो बयान बदलते रहता है। ये रेगुलर प्रोसेस है।
उन्होंने कहा कि आपने सात आठ समन्स दिए, आप कहते हैं कि केजरीवाल कोऑपरेट नहीं करते। कहाँ कोऑपरेट नहीं करते? सात आठ बार के समन्स को विस्तृत जवाब दिया है, आपके पास हजारों पन्नों का दस्तावेज है, इसके बाद भी आप कहते हैं कि बहस नहीं। ऐसे ही कई पॉइंट्स पे बहस हुई। ईडी की दलील बार-बार ये कहना, घूम फिर के ईडी के पास इस पूरे बहस के बाद इतना जरूर लगा कि ईडी के पास सिवाय स्टेटमेंट, स्टेटमेंट के कुछ नहीं है और स्टेटमेंट के आधार पे बातें होती नहीं। आरोप लगाना बहुत इजी है, लेकिन उस आरोप को प्रूव करने के लिए डॉक्यूमेंट भी चाहिए। ऐसे ही Sanjay Singh के मामले में हुआ। Sanjay Singh की जमानत की जब बहस सुप्रीम कोर्ट में हुई, तब सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल बेंच ने कहा कि आपके पास बयान के सिवा क्या है। छह महीने में आप ना उनके घर से कुछ कैश पकड़ा पाए, ना कोई बैंक अकाउंट की डिटेल दे पाए, ना कोई उन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी होगी उस कैश से वो ट्रेल साबित कर पाए। आप एक बयान को लेके किसी को छह महीने तक जेल में नहीं रख सकते। यदि आपने जमानत को अपोज किया तो हम इस केस में वो व्यवस्था करेंगे जिससे आप बहुत कठिनाई में आएंगे। और जब इस बात से डर के ईडी ने Sanjay Singh की जमानत को विरोध नहीं करेंगे ऐसा बताया और उन्हें जमानत मिल गई। कुल मिलाकर पूरे केस में यह जरूर दिखता है कि घोटाला हुआ, ये आरोप है, लेकिन सिवाय एक चेक के जो पार्टी के फंड में दिया उसके सिवाय और कोई प्रूफ दिखाई नहीं देता। यदि होता तो ये सारी बातें जो चार्ट है व्हाट्सएप की, व्हाट्सएप की चार्ट हमने कई बार कोर्ट में देखी, उस चार्ट के मायने क्या है ये भी देखना होता है। उदाहरण के तौर पे शाहरुख के बेटे ने लिखा था व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों को लेट्स हैव फन, और नारकोटिक डिपार्टमेंट ने लेट्स हैव फन को ड्रग खरीदी बिक्री का जरिया बताया, जो कोर्ट ने हास्यास्पद बताया। ऐसी कई बातें हैं। ईडी के मामले में यदि बात करें तो जो संघवी कहते हैं उसमें एक आम ऑब्जर्वर होने के नाते मुझे लगता है उसमें ज़्यादा दम है। वो, वो इसलिए, बाकी तो न्यायपालिका जो करेगी, वो इसलिए कि आरोप बहुत लगाती है ईडी, लेकिन जब चार्जशीट फाइल करती है तो उस आरोपों में तथ्य नहीं रहता। उदाहरण के तौर पे महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ 100 करोड़ का आरोप था और चार्जशीट में 1 करोड़ 80 लाख ही लिखे गए, क्योंकि जिसने 100 करोड़ के आरोप लगाए उस व्यक्ति को जब जज ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने सुनी सुनाई बातों पे ये आरोप लगाए थे, और ये आरोप लगाने वाले मुंबई के पुलिस कमिश्नर थे। तो कुल मिलाकर एक अप्रूवर खड़ा करना, उससे नाम उगलवाना और कहना कि केजरीवाल कोऑपरेट नहीं कर रहे, केजरीवाल के कोऑपरेट करने के मायने वही है कि केजरीवाल स्वयं एक्सेप्ट करे कि हाँ जो ईडी कह रही है वो सही है, तभी वो कहेंगे कि हाँ कोऑपरेट किया। लेकिन केजरीवाल एक राजनीतिज्ञ है। हम ये नहीं कह रहे कि शराब घोटाला हुआ ही नहीं, बिल्कुल हुआ होगा। इस बारे में इस चैनल से हमें कोई क्लीन चिट किसी को देनी नहीं है, लेकिन चुनाव के समय नेताओं की गिरफ्तारी ये कहीं ना कहीं इसमें राजनीति की बू आती है। कम से कम ये आम आदमी, एक इंसान जो बाहर बैठा है वो ये सोचता है। स्वर्णलता शर्मा जी ने 5 घंटे की बहस सुनने के बाद कहा कि मैं फाइल देखूंगी और निर्णय सुरक्षित रखा। अब ये सुरक्षित रखा हुआ निर्णय कब आएगा? हमने कोर्ट में ये देखा कि आधे घंटे पहले सुरक्षित किया हुआ निर्णय आधे घंटे बाद रिलीज होता है, और हमने न्यायपालिका में ये भी देखा कि सुरक्षित किया हुआ निर्णय डेढ़ डेढ़ साल तक बाहर नहीं आता। केजरीवाल जी के मामले में हाई कोर्ट का इंतजार करना होगा, क्योंकि हाई कोर्ट जब रिजेक्ट करेगा तभी वो सुप्रीम कोर्ट जा पाएंगे। बगैर हाई कोर्ट के ऑप्शन को लिए वो सुप्रीम कोर्ट नहीं अप्रोच कर सकते। सुप्रीम कोर्ट में जो लगातार बातचीत हो रही है, हाल ही में जो एक सीबीआई के स्थापना दिवस पर जो बात सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ जी ने कही, उन्होंने कहा कि जब आप एजेंसी को, उन्होंने कहा कि न्यायपालिका को the mechanism of justice should be swift. When you arrest a person, you alter his life and hamper his ego, hamper his reputation. जब आप किसी को, न्यायपालिका को बहुत स्विफ्टली काम करना चाहिए, क्योंकि जब किसी को आरोपी को आप अरेस्ट करते हैं तो उसकी आज़ादी के अधिकार का हनन तो करते ही है, लेकिन उसकी साख पे भी बट्टा लगता है। ये गलत है। यदि इसी तर्ज पर न्यायपालिका क्या करती है, ये निर्णय कितने दिन तक रखा जाता है, ये रिजेक्ट होता है या पास होता है, ये देखना है। कुल मिलाकर इस बहस ने बहुत सारी चीजें जनता के बीच में लाई।
क्या आम आदमी पार्टी कंपनी है सेक्शन 70 के तहत? क्या आम आदमी पार्टी का केस एक मर्डर का केस है? ये कहना कि कैश का कोई हिसाब किताब नहीं होता, तो क्या ये सुनी सुनाई बातों पे बात हो रही है? कई बातें हैं, इसका तह तक जाना जरूरी है। ये न्यायपालिका को देखना है कि इसमें कितना दम है। दम है तो क्या न्यायपालिका के सामने तमाम तथ्य सामने रखे जाते हैं या सिर्फ स्टेटमेंट ही स्टेटमेंट रखे जाते हैं। एक जिक्र इसमें भी आया कि जिन लोगों ने स्टेटमेंट दिए हैं उन्होंने सत्ता पक्ष को भारी मात्रा में चंदा भी दिया, वो सत्ता पक्ष के साथ जुड़े हुए भी है, चुनाव भी लड़ रहे हैं, तो क्या सत्ता पक्ष की इसमें कोई राजनीति है? ये भी एक एंगल मनु संघवी ने दिया। कुल मिलाकर आज इंडियन एक्सप्रेस ने एक और असद पूरा कच्चा चिट्ठा खोल दिया, जिस पे आपने Ajit Anjum जी ने उस पर एक शो किया, आपने देखा ही होगा कि कैसे जो ईडी के आरोपी होते हैं, जो आज ईडी केजरीवाल के बारे में बोल रही है, वैसे ही ईडी विभिन्न नेताओं के बारे में पहले भी बोल चुकी है, उन्हें आरोपी घोषित कर चुकी है, उन पे कई लांछन लगा चुकी है। लेकिन फिर उनमें से 25 टॉप के लीडर देश के, जो agency ED, CBI, income tax, विभिन्न एजेंसी का प्रकोप झेल रहे थे, वो 25 लोग जब bjp के साथ आते हैं तो उनमें से 23 पे तो केसेस थे। 2014 से लेके 2024 तक 25 बड़े नेता है जो विभिन्न दलों से bjp में आए। 10 तो कांग्रेस से आए, 4 राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद पवार वहां से आए, 4 शिवसेना से आए उद्धव ठाकरे के, यानी महाराष्ट्र से ये 18 आए, 3 टीएमसी से आए, तृणमूल कांग्रेस बंगाल से, 2 टीडीपी से आए आंध्र प्रदेश से, 1 समाजवादी पार्टी से आया यूपी से, और 1 वाईएसआर कांग्रेस फिर आंध्र प्रदेश से आए। ये जो बड़े टॉप के लीडर है, मैं ये चिल्लर की बात नहीं करता, ये जो टॉप लीडर आए 25, इसमें से 23 ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ विभिन्न एजेंसियों के केसेस थे। उन 23 में से तीन को, तीन के केसेस तो क्लोज ही कर दिए गए और 20 लोगों के केसेस कोल्ड स्टोरेज में रखे हैं। उनका स्टेटस जब अभी पूछते हैं विभिन्न एजेंसियों को तो वो बताते हैं कि अभी उनकी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए वो खुले घूम रहे हैं, राजनीति कर रहे हैं, सत्ता में बैठे हैं। और कुछ तो उदाहरण ऐसे हैं, एक हसन मुशरीफ है, उनके ऊपर रेड हुई और रेड होने के बाद वो जमानत के लिए भटक रहे थे, इसी बीच में वो भाजपा के साथ हो गए और वर्तमान में महाराष्ट्र में कैबिनेट मंत्री। यदि इन 25 लोगों में 18 टॉप लीडर सिर्फ महाराष्ट्र से है तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि महाराष्ट्र में bjp अब सत्ता में है। यही अठारह लोग जो है, इन्होंने ही bjp को फिर वहां सत्ता में ले आए। कुल मिलाकर एजेंसियों का खेल कैसा होता है, केस वाइज केस डिटेल आपने Ajit Anjum जी के शो में सुना होगा। तो कुल मिला के ईडी पे विश्वास रखने की जगह कम है, क्योंकि ईडी का रिकॉर्ड बहुत ही खराब है, खासकर 2014 से। लेकिन आम आदमी पार्टी का रिकॉर्ड कैसा होगा ये तो जज साहब बताएंगे। एक बात तो तय हुई, Sanjay Singh को बेवजह रखा, ये तो अब सबके सामने आया। क्या मनीष सिसोदिया भी छूटेंगे और क्या केजरीवाल के साथ भी ऐसा ही होगा, ये समय बताएगा। और जब भी कुछ होगा हम आपके सामने फिर रूबरू होंगे। आज इतना ही, कल फिर आऊंगा किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा Ajit Anjum जी का यूट्यूब।